हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Soni Story पर। स्टोरी शुरू करने से पहले आपको कहना चाहूँगी कि अगर आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो शुरू करते हैं आज की कहानी। एक बार एक शिष्य ने अपने गुरु से पूछा कि भगवान कहाँ हैं? गुरु ने बताया कि भगवान यहाँ हैं, वहाँ हैं, मुझमें हैं, तुम में हैं, हर वस्तु में है, हर जगह है। इस संवाद के बाद शिष्य किसी काम से दूसरे गांव जाने के लिए निकला। रास्ते में चलते समय उसने देखा एक हाथी काफ़ी तेज़ी से दौड़ता हुआ उसकी तरफ आ रहा है और हाथी पर बैठा महावत जोर जोर से चिल्ला रहा है कि रास्ते से हट जाओ, हाथी पागल हो गया है। थोड़ी देर पहले ही बताई अपने गुरु की बातें शिष्य के दिमाग में घूम रही थी कि भगवान हर वस्तु में, हर प्राणी में, हर जगह में। इसका मतलब है कि भगवान उस हाथी में भी हैं और भगवान मुझ में भी हैं। अगर ऐसा है तो क्या भगवान खुद को मारेंगे? बिल्कुल नहीं। और यह सोचकर वह अपने रास्ते से नहीं हटा। हाथी तेजी से उसके पास आया। हाथी ने अपने सूंड से शिष्य को काफ़ी दूर फेंक दिया। खुशनसीबी से शिष्य पास की नरम माटी में गिरा, इसलिए उसे ज़्यादा चोट नहीं आई। इस घटना से शिष्य थर-थर कांपने लगा और काफ़ी डर गया। साथ ही वह सोचने लगा कि गुरु ने जो बताया था क्या वह झूठ था? गुरु ने मुझसे झूठ क्यों बोला? थोड़ी देर बाद दूसरे शिष्यों की सहायता से जब वह शिष्य अपने गुरु के पास पहुंचा तो उसने गुरु से पूछा कि अगर आपने जो बोला था वह सच है तो हाथी में जो भगवान था उन्होंने मेरे अंदर के भगवान के साथ ऐसा क्यों किया? गुरु ने मुस्कुराते हुए कहा, यह बात सच है कि हाथी के अंदर भी भगवान है और तुम्हारे अंदर भी, लेकिन उस महावत के अंदर भी तो भगवान है जो तुम्हें रास्ते से हटने के लिए कह रहा था, फिर तुमने उसकी बात क्यों नहीं मानी? दोस्तों, यही होता आया है। हम अधूरी बात समझकर, अधूरा ज्ञान पाकर हमेशा उस परम शक्ति पर सवाल करते आए हैं। जिस दिन हम उस संपूर्ण ज्ञान को अच्छे से आत्मसात कर लेंगे, उस दिन हमें बिना किसी सवाल के सभी जवाब मिल जाएंगे। ये कहानी आपको पसंद आई तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।